सूप्रभाद बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम करेंगे एक नई कहानी और हमारी आज की कहानी का नाम है साप का बिल आए कहानी पढ़ने से पहले हम कुछ चित्र देखें तो सबसे पहले देखें यह क्या है? यह एक पेड का चित्र है और इस पेड का क्या नाम है? बरगद का पेड यह एक बरगद के पेड का चित्र है आए दूसरा चित्र देखें यह किसका चित्र है? यह एक भेड का चित्र है और यह कौन है? यह तो गिलहैरी का चित्र है शाबाश! तो बरगद का पेड भेड, गिलहेरी आईए कुछ और चित्र देखें यह एक बिल्ली है बिल्ली का चित्र यह कौन है? चूहा और अब यहाँ देखें यह किस का चित्र है? के चूहा बिल्कुल सही तो आपने देखा बिल्ली, चूहा, के चूहे का चित्र आईए अब हम कहानी पड़ें बर्गत के पेड के नीचे एक साप का बिल्ल है जो आपने देखा यह बर्गत का पेड उसके नीचे एक साप ने बिल्ल बनाया हुआ था गिलहेरी, बिल्ली कौन-कौन? गिलहेरी, बिल्ली और भेड उस साप से डड़ते और पेड के पास नहीं आते एक दिन एक केचुआ आता है और पेड की और चलने लगता है गिलहेरी, बिल्ली और भेड उसे रोकना चाहते हैं पर केचुआ नहीं मानता है केचुआ उस साप से मिलना चाहता है जिसे सब डड़ते हैं वह साप के बिल में चला जाता है गिलहेरी, बिल्ली और भेड दूर से बिल की और देखते रहते हैं थोड़ी देर बाद केचुआ बहा अराता है और सब को बताता है कि साप अब उस बिल में नहीं रहता बिल में अब एक चुहा रहता है बिल में कौन रहता है अब एक चुहा यह सुनकर गिलहेरी, बिल्ली और भेड को चैन की सास आती है क्यों चैन की सास आती है? क्योंकि उनको साप से बहुत डर लगता था अब देखें बरगत के पेड के नीचे क्या था? बरगत के पेड के नीचे एक साप का बिल था पेड की और कौन जाने लगा? कि चुहा साप के बिल में कौन-कौन रहता था? अब आप बताओ साप के बिल में कौन-कौन रहता था? कौन रहता था? चुहा आपको कहानी कैसी लगी? आपको मुझे लगता है कहानी बहुत पसंद आई और कहानी में साप की कहानी थी जिसमें कौन रहता था? साप के बिल में चुहा तो आप अपने ममा पापा के साथ दुबारा से एक बार फिर से कहानी पढ़ें सुनें और मज़ा करें धन्यवाद